बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to salty's kitchen. जी व्यूअर्स, आज अपने मेन्यू में ऐड कर लें एक और चटपटी और झटपट तैयार होने वाली रेसिपी। जी हाँ, आज salty's kitchen में बन रहे हैं basan K bhalle। दही भल्लों के शौकीनों के लिए ये आसान और झटपट रेसिपी हाज़िर है जनाब। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। इंग्रेडिएंट्स मेंशन कर रही हूँ। बेसन लिया है मैंने एक पाव, हाफ़ टी स्पून इसमें बेकिंग सोडा यानी खाने का सोडा, सोडा मीठा सोडा, हाफ़ टी स्पून इसमें सफ़ेद ज़ीरा और वन टीस्पून इसमें डालूंगी नमक। और बेसन का घोल बनाने के लिए हस्ब ज़रूरत पानी हम लेंगे। बेसन में ये तीनों चीज़ें, सफ़ेद ज़ीरा half teaspoon, half teaspoon baking soda और वन टीस्पून सॉल्ट जो है वो मैंने डाल लिया और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और थोड़ा थोड़ा ऐड करते जाएंगे इसमें पानी और इसका पेस्ट बनाएंगे। पानी एक साथ ही नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके डालना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने और ये स्मूथ पेस्ट रेडी हो। और ना ये ज़्यादा थिक होना चाहिए और ना ही पतला, क्योंकि अगर पतला होगा तो फिर आपके भल्ले जो हैं वो फ्लैट हो जाएंगे, फैल जाएंगे। और ये थिक भी नहीं होना चाहिए वरना वो हार्ड हो जाएंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने पेस्ट तैयार किया, इतना ही थिक रखिएगा। इसके अलावा दही चाहिए हमें, इसमें एक किलो के करीब मैं दही ले रही हूँ। चाट मसाला एक टीस्पून, सुरख मिर्च पाउडर इसमें जाएगा वन फोर्थ टी स्पून, सफ़ेद ज़ीरा भुना हुआ हाफ़ टी स्पून और इसके अलावा मैंने थोड़ा सा पुदीना और एक सब्ज़ मिर्च वो कूट के इसमें डालनी है। पुदीने और सब्ज़ मिर्च को हमने कूट लेना अच्छे से, या मतलब चटनी अगर आपके पास ग्रीन बनी हुई है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं इस पर। तो ये सारी चीज़ें हम एंड पे जब हमारे भल्ले तैयार हो जाएंगे तब इसमें दही में ऐड करेंगे। चलें जी, अब हम अपने भल्ले बनाना स्टार्ट करते हैं। घी को मैंने गरम कर लिया और अब उसमें मैं अपना बेसन का घोल डाल रही हूँ। एक ही जगह पे डालना है और मैंने आम जो खाने का चम्मच होता है टेबल स्पून, उसके साथ इसे डाल रही हूँ। ज़्यादा बड़ा चम्मच नहीं लेना क्योंकि ये साइज़ में फूल जाएंगे, ज़्यादा बड़ा बड़ा भल्ला नहीं डालिएगा और इसको फैला के नहीं डालना वरना ये फ्लैट भल्ले बनेंगे। तो एक ही जगह पे पोर करते हुए आप इसमें चम्मच के साथ जो है गरम घी में अपने भल्ले डालते जाएं। बहुत आसान है और फ्लेम जो है ज़्यादा हाई ना हो, लो टू मीडियम फ्लेम पे आपने इनको फ्राई करना है और हल्का गोल्डन कलर देना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना। इनको दोनों साइड्स पे हल्की आंच पे इनको पका लें और फिर इनको एक पेपर पे निकाल लें। दोनों साइड पर अच्छा सा कलर आ जाए तो टिश्यू पेपर पर इसको मैं निकाल लूँगी और इनको रूम टेम्परेचर पर आने के बाद, ठंडा होने के बाद इनको पानी में भिगोना है। गरम भल्ले कभी भी पानी में ना भिगोएं क्योंकि अगर आप इनको गरम गरम को पानी में भिगो देंगे तो फिर इनमें गुठली रह जाएगी। तो थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे आने के बाद इनको आपने आम ताज़े पानी में डिप करके रखना है तकरीबन एक घंटा या तब तक जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाएं।
पुदीना और सब्ज़ मिर्च कूट के रख लें और फिर भल्लों को अच्छे से निकाल के पानी निचोड़ के उनका दोनों हाथों के आराम आराम से, ज़्यादा वरना ये टूट जाएंगे, भीगे हुए सॉफ्ट होते हैं, तो दोनों हाथों की मदद से नरमी के साथ इनका पानी अच्छे से निचोड़ लें और इनको एक बाउल में निकाल लें। अब हम इसमें अपनी बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। भले आप देख सकते हैं मैंने पानी निचोड़ के अपने बाउल में रख लिए हैं। अब इस पर दही डाल लूँगी मैं सबसे पहले, और दही जो है वो खूब अच्छी तरह से फेंटिएगा, बिल्कुल स्मूथ हो, उसमें गुठली बिल्कुल ही ना हो, वरना लुक अच्छा नहीं आएगा। तो अच्छा फेंटा हुआ मैं दही डाल रही हूँ। तकरीबन मैंने एक किलो दही लिया है, क्योंकि इतने भल्लों को डिप डिप होने के लिए इतना दही चाहिए। जो मैंने पुदीना और सब्ज़ मिर्च इसमें पेस्ट बनाया था वो डाल दी। इसके साथ ही इस पर मैं बाकी चीज़ें मसाले भी स्प्रिंकल कर लूँगी। सुरख मिर्च का पाउडर वो डाल लेंगे हम, इस पर चाट मसाला डाल लेंगे, नमक हस्ब ज़ायका डालेंगे, आप जैसे पसंद करें। इसमें वैसे ये सारा कुछ बाद में चख के भी आप कम ज़्यादा भी कर सकती हैं। तो सुरख मिर्च पाउडर, पुदीना और सब्ज़ मिर्च कूट के डाल दी। इसमें मैंने चाट मसाला स्प्रिंकल कर रही हूँ और उसके अलावा भुना हुआ सफ़ेद ज़ीरा इस पर स्प्रिंकल कर दूँगी हाथों से मसल के। और लें जी, हमारे जो हैं दही भल्ले तैयार हैं। As simple as it is, बहुत ही आसान लेकिन बहुत ही मज़ेदार हैं। आप इसे ट्राई ज़रूर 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 कीजिएगा, हाईली रिकमेंडेड है, बहुत मज़े की रेसिपी है और बहुत आसान है, तारीफ़ मिलेगी इंशाल्लाह। और अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर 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 कीजिएगा, अपने रिव्यूज़ दीजिएगा। बहुत खुश रहें, बहुत खैर पाएँ, बहुत बरकत पाएँ। मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। यकीन करें मुझे आप सबकी दुआओं की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जज़ाकल्लाह।